तो हे बच्चा party, once again welcome back to your own channel. और गाइज इस वक्त जो तुम लोगों का डिमांड है ना, और जिस तरह की समय की मांग है कि भाई टू द पॉइंट तुमको क्वेश्चन आंसर्स पता होना चाहिए, पता होना चाहिए कि कौन से क्वेश्चंस तुम्हारे board exam 2023 में आने वाले हैं, और स्पेशली वो पता होना चाहिए कि भैया NCERT से कौन-कौन से पर्टिकुलर क्वेश्चंस हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, पिछले कई सालों में पूछे गए हैं। तो इस वक्त ये जादुई आंकड़ा मैं तुम लोगों को देने वाला हूं, बहुत इंटरेस्टिंग सेशन होने वाला है। तो वीडियो को लाइक तो यही बनता है, शेयर कर दो और कमेंट में लिख दो बोर्ड को फोड़ कर आएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यार, लाइक करो ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि लाइक करोगे तो सबको पता चलेगा कि यार ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इससे पहले आगे बढ़े, यहां देखो भाई तुम लोगों के लिए कितने सारी चीजें दे दी गई हैं। Class 10 लेटर राइटिंग का फॉर्मेट चेंज जो हुआ है वो मैंने आपको वीडियो दे दिया है। सोशल science के इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं, देन science के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, मतलब एक के बाद एक धड़ाधड़ पता नहीं कितने सारे सीरीज हम लोग लिख कर आ रहे हैं। और यार तुम लोग उन अगर सीरीज का फायदा नहीं उठाओगे तो मेरे ख्याल से ये मेरी मेहनत भी बर्बाद हो जाएगी। तो अभी हम लोग करने क्या वाले हैं, देखो यार इस बार का बोर्ड तुमको पता है बहुत सारे टाइप के क्वेश्चंस, टाइपोलॉजीज ऑफ क्वेश्चंस जो है इनफैक्ट कहना चाहिए, उससे मिलकर बना हुआ है, केस बेस्ड, असर्शन रीजनिंग वगैरह वगैरह वगैरह। तो सारी चीजों को हम लोग इंक्लूड कर रहे हैं, ठीक है। तो NCERT acid, acid bases and salts, ठीक है, इस चैप्टर से जितने भी केस बेस्ड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आ सकते हैं, आएंगे ही आएंगे 110%, वो वीडियो मैं तुमको दे दे रहा हूं, वो सारे क्वेश्चंस मैं तुमको दे दे रहा हूं। और भाई स्टार्टिंग करूंगा मैं किससे, स्टार्टिंग करूंगा मैं केस बेस्ड वाले क्वेश्चन से, ठीक है। तो करना कुछ नहीं है, बस मन लगा के पढ़ते जाओ और उसका जवाब देते जाओ। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। देखो भैया केस बेस्ड का मैं फिर से एक बार बात कर रहा हूं, हर बार मैं बात कर रहा हूं ताकि, ताकि तुम लोगों का डर खत्म हो जाए। देखो केस बेस्ड वाला में कोई इशू नहीं है। बार बार स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि सर क्या इसमें लिखने के लिए भी आंसर आएगा या सिर्फ एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन आएगा, और मैं बार बार कह रहा हूं 99.9 चांसेस हैं कि जो केस तुमको दिया जाएगा उस पर सिर्फ और सिर्फ क्या क्वेश्चंस आएंगे, ऑब्जेक्टिव वाले, एमसीक्यू वाले, मतलब इस टॉप, इस पैराग्राफ को पढ़ो और यहां का जवाब दो, कोई मुश्किल नहीं होना चाहिए। तो यहां इस chapter acid bases and salt से मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन कौन से हैं जल्दी से देख लेते हैं। पहले केस वन को लेते हैं। यहां तुमको एक केस दिया गया है, केस स्टडी, कि भाई एक copper vessel gets tarnished due to formation of an oxide layer on its surface, ठीक है, इट्स वेरी इजी। चलो, ऑन रबिंग लेमन, जब उस पे लेमन यानी कि नींबू रगड़ा जाता है ऑन द वेसल, उस कटोरे पर, तो उस बर्तन पर, तो द सरफेस इज क्लीन्ड, वो सरफेस जो है वो क्लीन हो जाता है, and the vessel begins to shine again, और वो जो वेसल है ना, वो जो बर्तन है वो फिर से चमकने लगता है। ऐसा क्यों होता है? This is due to the fact, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि it reacts with the acid present in lemon, क्योंकि ये रिएक्ट करता है जो नींबू में जो एसिड पाया जाता है ना, उससे ये रिएक्ट करता है to form a salt which is washed away with water, ठीक है, okay. As a result the layer of a copper oxide is removed from the surface of the vessel and the shining surface is exposed. Okay, अब ये तुमको एक पैराग्राफ दिया गया, एक केस दिया गया इनफैक्ट कहना चाहिए, और यहां पे देखो कुछ क्वेश्चंस हैं, बहुत इंपॉर्टेंट ये है।
ये पूरा का पूरा जो मैं तुमको अभी क्वेश्चंस करा रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको एक बार देख लेना। और मैंने जैसा कहा था NCERT के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो यहाँ के अलावा तुमको और भटकना नहीं पड़ेगा, ठीक है। सबसे अच्छी बात यह है। Okay, which of the following acid is acids is present in lemon. अब देखो उसी से जुड़ा हुआ तुमको क्वेश्चन पूछा, formic acid, acetic acid, citric acid या हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो तुमको पता है भैया नींबू में क्या पाया जाता है, ये कोई बच्चा भी बता देगा। सिट्रिक एसिड जो होता है वो नींबू में पाया जाता है। So correct answer is C, ठीक है। Okay, next question is the nature of copper oxide is, copper oxide का नेचर कैसा होता है? एसिडिक, बेसिक, न्यूट्रल और एम्फोट्रिक। तो कॉपर ऑक्साइड का जो नेचर है वो बेसिक नेचर है, ठीक है, ये तुमको पता होगा। तो ये बी आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, name the salt formed in the above reaction. अब जो रिएक्शन यहां दिया हुआ है, यहां रिएक्शन छुटा हुआ है, तो यहां पे उस कौन सा सॉल्ट प्रिपेयर होता है, इसका क्वेश्चन को मैं नीचे पे रिपीट कर दूंगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, यहां पर the phenomenon of copper getting tarnished is, जो कॉपर जो है जिस प्रक्रिया के द्वारा टार्निश्ड हो जाता है उसको क्या कहते हैं? Corrosion, rancidity, displacement, none of these. तो देखो भैया कॉपर जो टार्निश होता है ना, जिस प्रक्रिया के द्वारा, जिस प्रोसेस के द्वारा, उसको कहा जाता है कॉरिजन, ठीक है। बहुत सिंपल, देखो कितना आसान है। अब केस नंबर टू, एक नया क्वेश्चन हमने लिया और यहां पे देखो तुमको ताजमहल का फिगर दिखाया जा रहा है। अब ताजमहल का फिगर दिखा करके यहां क्या कहना चाह रहा है, पहले इसको पढ़ लेते हैं। यहां कह रहा है Taj Mahal the seventh wonder of the world is made of white stone, marble पत्थर से बना हुआ है, तुमको पता है। This white stone contains the same substance A that is present in chalk powder. ये उसी चीज से बना हुआ है जिससे कि चॉक पाउडर बना होता है, उसी से बना होता है, उसको एक नाम दे दिया A and limestone. It is the it is turning yellow due to polluted air. Okay, ये भी हमें पता है भैया, प्रदूषण की वजह से ये पीला पड़ रहा है। If it is cleaned by an acidic cleaner a gas B is released. अगर एक एसिडिक क्लीनर से इसे साफ किया जाता है तो एक गैस बी रिलीज होता है, मतलब यहाँ ए और बी हमें पहचान करना होगा। Okay, which when pass through a solution C forms the same substance which is present in the white stone that was used to make Taj Mahal. Okay, ये हमको मिल गया और ये हमें ताजमहल का खूबसूरत सा चेहरा भी मिल गया। और यहाँ पर अब तुमसे क्वेश्चन पूछ रहा है, जैसे कि मैंने पहले कहा था एबीसी जरूर पूछेगा, तो पहले ही तुमसे पूछा द सब्सटेंस ए इज, तो यहां देखो आंसर क्या है, CaCO3। गैस बी क्या है, तो यहां गैस बी है कार्बन डाइऑक्साइड। सॉल्यूशन सी क्या है, सॉल्यूशन सी है CaOS2, ठीक है। और यहां पर what is the nature of the substance A, तो यहां पे इसका आंसर है बेसिक, ठीक है। सब्सटेंस ए का नेचर कैसा है, बेसिक है, तो यहां बी ऑप्शन आंसर है। और यहां पे देखो the polluted air air around Taj Mahal leads to the following problem because of which is it which it is getting marble cancer, ठीक है। तो यहां क्या है आंसर है acid rain. Acid rain, acid rain क्यों होता है तुमको पता होगा, अगर नहीं पता है तो कमेंट में मुझे पूछना, या तुमको पता है तो बताना। अब इसी तरह से देखो केस नंबर थ्री है, यहाँ मैंने तुमको पूरा दिया हुआ है और इसका पीडीएफ लिंक मैं तुमको डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूं, तो तुमको भटकने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। और नेक्स्ट पार्ट हम आ रहे हैं एसर्शन एंड रीजन, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ईजी है। मैंने बार बार कहा है कि जब एसर्शन रीजन करो तो ये चारों ऑप्शंस तुमको पता हुआ होना चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हमने 10-12 जो इस चैप्टर के acid bases and salt chapter से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एसर्शन रीजन है वो देखो मैंने यहाँ पे तुम लोगों के लिए सामने निकाल के रखा है, ठीक है। यहाँ पांच बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने वो दे दिया। अब यहाँ पे इस चैप्टर से जुड़े हुए एमसीक्यू मोस्ट इंपॉर्टेंट जो मल्टीपल जो, अ, एमसीक्यू बेस्ड वाले क्वेश्चन है ना वो यहाँ पे दिए हुए हैं, ठीक है। तो ये तुम लोग इसको पढ़ लोगे और मैं एक सीरीज भी ला रहा हूँ, थोड़ा सा देर हो रहा है बट होगा, शुरू होगा और बहुत जम के होगा। तो यहां पे पूछा जा रहा है milkiness of lime water disappear when excess CO two, uh, CO two यानी कि carbon dioxide is pass due to the formation of. Milkiness of lime water disappear मतलब लाइम वाटर का जो मिल्कनेस है, दूधियापन जो है, सफेदी, वो गायब हो जाता है। क्यों, किस वजह से? कैल्शियम बाइकार्बोनेट के वजह से, उसके फॉर्मेशन के वजह से, ठीक है। Okay, what is formed when zinc reacts with sodium hydroxide? क्या फॉर्म होता है जब जिंक रिएक्ट करता है सोडियम हाइड्रोक्साइड से? क्या फॉर्म होता है जरा सोच के बताओ। देखो भैया क्या क्या चीज रिएक्ट हो रहा है, सोडियम हाइड्रोक्साइड रिएक्ट कर रहा है किससे? जिंक से। तो नेचुरल है, क्या बन रहा है? Sodium zincate and hydrogen gas. जब तुम इसका केमिकल इक्वेशन लिखते हो तो उससे तुमको ये क्लैरिटी और ज्यादा बढ़ जाती है, ठीक है। तो उम्मीद है केमिकल इक्वेशन तुमने किया होगा। The colour of phenolphthalein in acidic medium is क्या है? कलरलेस। ओके, तो इसी तरह से यहां पे देखो तुमको यहां पूरा एमसीक्यू जो इस चैप्टर का है वो पूरा मैंने दिया हुआ है, ठीक है। और अब हम आते हैं वेरी शॉर्ट। देखो भैया वर्ड लिमिट पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है और वर्ड लिमिट पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, इसलिए हमने तीन भाग में बांटा है, जो कि जिस टाइप के तुम्हारे क्वेश्चन भी हैं, वेरी शॉर्ट, शॉर्ट और लॉन्ग। तो यहाँ देखो वेरी शॉर्ट में मैंने जितना छोटे छोटे क्वेश्चंस इस, अ, जो प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए वो मैंने दे दिया, and then short answer type वाले क्वेश्चंस हैं देखो यहाँ पे, ठीक है। यहाँ शॉर्ट आंसर वाले सारे क्वेश्चंस तुमको दिए हुए हैं और जिस तरह से वर्ड लिमिट में रहते हुए तुम दोगे इसका आंसर वो सारा का सारा यहाँ पूरा मेंशन्ड है। और अब यहाँ पर आते हैं लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस। अब लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस में ध्यान ये रखना है, कोशिश करो कि अगर तुम पॉइंट्स में आंसर दे सको तो ठीक है, चाहे वो कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे वो science हो, एसएसटी हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, अगर तुम पॉइंट्स में दे सकते हो तो इससे बेटर कुछ नहीं है, ठीक है। तो यहाँ देखो ये लॉन्ग मैंने दे दिया, वीडियो लंबा नहीं हो मेरा, इसका कोशिश है, पीडीएफ लिंक मैं तुमको दे दे रहा हूँ, ठीक है। So this was the chapter acid bases and salts. I hope guys कि तुम लोगों को बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा और इन क्वेश्चंस को ज़रूर पढ़ लेना। इसका लिंक तो मैं तुम लोगों को दे ही दे रहा हूँ यार, बिल्कुल तुमको इससे घबराना नहीं है और ज़बरदस्त रूप से तैयारी करनी है, ठीक है। सो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना बनता है क्योंकि बहुत रिसर्च लग रहा है यार, बहुत मेहनत लग रही है, लगातार हम लोग कोशिश कर रहे हैं और तुम लोगों के लिए डिफरेंट जो तुम लोगों का डिमांड है वो भी मिल रहा है। और आज एक नेक्स्ट वीडियो आएगा बहुत इंपॉर्टेंट एनालिटिकल पैराग्राफ में तुम्हारा क्वेश्चन था, कल मैं तुमको दे चुका हूं class 10 का जो लेटर राइटिंग है, फॉर्मल लेटर राइटिंग, उसका फॉर्मेट चेंज हुआ है, तो करेक्ट फॉर्मेट क्या है वो वीडियो मैं तुमको दे चुका हूं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी तुमको मिल जाएगा, ठीक है। तो प्लीज इन वीडियोस के साथ में बने हुए रहो, क्योंकि एक ही चैनल पे, एक ही जगह पे तुमको सब कुछ हम दे रहे हैं। Please I request you all, share करो इन वीडियोस को, लाइक करो और कमेंट जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is from my side. जय हिंद, जय भारत।